प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। आज हम कक्षा नवीं के लिए इतिहास की पाठ्यपुस्तक भारत और समकालीन विश्व के अंतर्गत सत्रह में घटित फ्रांस की क्रांति के द्वारा फ्रांस की महिलाओं, फ्रांस के उपनिवेशों के दासों तथा फ्रांसीसी नागरिकों के जनजीवन में क्रांति के द्वारा क्या-क्या परिवर्तन आए को समझने का प्रयास करेंगे। जैसा कि हमने फ्रांसीसी क्रांति की घटनाओं के अंतर्गत देखा कि फ्रांसीसी महिलाएँ प्रारंभ से ही समाज में परिवर्तन लाने वाली गतिविधियों में सक्रिय रूप से सम्मिलित थीं। फिर चाहे तीसरे एस्टेट्स के प्रतिनिधियों को महिलाओं ने अपनी शिकायतों एवं मांगों की सूची बनाकर दी हो या फिर 5 अक्टूबर को पेरिस में आंदोलनकारी महिलाओं का जत्था वर्साय की ओर रवाना हुआ हो। इन महिलाओं ने वर्साय पहुंचकर राजमहल को न केवल घेरा, वरन क्रांति के दौरान आंदोलनकारियों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर अपनी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया। फ्रांसीसी महिलाओं को आशा थी कि उनकी भागीदारी क्रांतिकारी सरकार को उनका जीवन सुधारने हेतु ठोस कदम उठाने के लिए प्रेरित करेगी। फ्रांसीसी समाज में तीसरे एस्टेट्स की अधिकांश महिलाएँ जीविका निर्वाह के लिए अनेक तरह के कार्य करती थीं। फ्रांस में महिलाओं के पास व्यावसायिक शिक्षा एवं प्रशिक्षण प्राप्त करने के अवसर नहीं थे। केवल कुलीन वर्ग की महिलाएँ ही शिक्षा प्राप्त कर सकती थीं। सामाजिक असमानता के कारण उन्हें फ्रांसीसी समाज में व्याप्त असमानता के कारण महिलाओं को पुरुषों की तुलना में कम मजदूरी प्राप्त होती थी। क्रांति के दौर में महिलाओं ने अपने हितों की हिमायत करने और उन पर चर्चा करने के लिए स्वयं राजनीतिक क्लब बनाना आरंभ कर दिए। साथ ही उन्होंने अपने कुछ समाचार पत्र भी निकाले। फ्रांस के विभिन्न नगरों में महिलाओं के लगभग 60 क्लब अस्तित्व में आए, जिनमें the society of revolutionary and republic women सबसे प्रसिद्ध क्लब था। इनकी प्रमुख मांग यह थी कि महिलाओं को पुरुषों के समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त होने चाहिए। महिलाओं को सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान में सबसे अधिक निराशा इस बात से हुई थी कि इस संविधान के द्वारा उन्हें निष्क्रिय नागरिक का दर्जा दिया गया था। सत्रह सौ उननब्बे की फ्रांसीसी क्रांति के दौरान राजनीतिक रूप से सक्रिय महिलाओं में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाने में ओलंप दे गूज नामक महिला का महत्वपूर्ण स्थान रहा है। उन्होंने संविधान तथा पुरुष एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र का कड़ा विरोध किया, क्योंकि इसमें महिलाओं को मानव मात्र के मूलभूत अधिकारों से वंचित रखा गया था। इसलिए ओलंप दे गूज ने स्वयं सत्रह सौ इक्यानवे में महिला एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र तैयार किया और इस घोषणा पत्र को महारानी और नेशनल असेंबली के सदस्यों के पास यह मांग करते हुए प्रस्तुत किया कि इस पर कार्यवाही की जाए। सन सत्रह सौ तिरानवे में ओलंप दे गूज ने महिला क्लबों को ज़बरदस्ती बंद कर देने के लिए जैकोबिन सरकार की आलोचना की। उन पर नेशनल कन्वेंशन द्वारा देशद्रोह का मुकदमा चलाया गया और फांसी पर लटका दिया गया। महिलाओं ने मताधिकार, असेंबली के लिए चुने जाने तथा राजनीतिक पदों पर महिलाओं की नियुक्ति की मांग रखी। उनका मानना था कि इन अधिकारों को प्राप्त करके ही नई सरकार में उनके हितों का प्रतिनिधित्व हो पाएगा। प्रारंभिक वर्षों में क्रांतिकारी सरकार ने महिलाओं के जीवन में सुधार लाने वाले कुछ कानून लागू किए, जैसे सरकारी विद्यालयों की स्थापना के साथ ही सभी लड़कियों के लिए स्कूली शिक्षा को अनिवार्य बना दिया गया। साथ ही अब विवाह के लिए महिलाओं की मंजूरी अनिवार्य कर दी गई और शादी को स्वैच्छिक अनुबंध माना गया और नागरिक कानूनों के तहत उनका पंजीकरण किया जाने लगा। तलाक को कानूनी रूप दे दिया गया और स्त्री और पुरुष दोनों को ही तलाक के लिए अर्जी देने का अधिकार दिया गया। व्यवसाय के क्षेत्र में भी महिलाओं को स्वतंत्रता प्रदान की गई। महिलाएँ व्यावसायिक प्रशिक्षण प्राप्त कर सकती थीं, साथ ही वह कलाकार बन सकती थीं और छोटे-मोटे व्यवसाय आरंभ कर सकती थी। लेकिन इन सब अधिकारों के बावजूद भी महिलाओं को राजनीतिक अधिकारों से वंचित रखा गया। अतः राजनीतिक अधिकारों को प्राप्त करने के लिए महिलाओं का संघर्ष जारी रहा। आतंक के राज के दौरान सरकार ने महिला क्लबों को बंद करने और उनकी राजनीतिक गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाने के लिए कानूनों को लागू किया। कई सक्रिय एवं प्रसिद्ध महिलाओं को गिरफ्तार करके उन्हें फांसी पर चढ़ा दिया गया। मताधिकार और समान वेतन के लिए महिलाओं का यह संघर्ष अगली सदी तक भी अनेक देशों में चलता रहा। मताधिकार का संघर्ष तो 19वीं सदी के अंत एवं 20वीं सदी के प्रारंभ तक अंतर्राष्ट्रीय मताधिकार आंदोलन के जरिए जारी रहा। क्रांतिकारी आंदोलन के दौरान फ्रांसीसी महिलाओं की राजनीतिक सरगर्मियों को प्रेरक स्मृति के रूप में जिंदा रखा गया और अंततः फ्रांस में 1946 में महिलाओं को मताधिकार प्राप्त हो सका। महिलाओं की स्थिति के पश्चात आइए अब हम फ्रांसीसी क्रांति के दौरान दास प्रथा के उन्मूलन पर एक नज़र डालते हैं। जैसा कि आपको ज्ञात है कि फ्रांसीसी सम्राट लुई चौदहवें ने साम्राज्य विस्तार की नीति अपनाते हुए फ्रांस के कई उपनिवेश स्थापित किए थे।
इन उपनिवेशों में दास प्रथा का उन्मूलन जेकोबिन शासन की क्रांतिकारी सुधारों में से एक था। उपनिवेशों में से मार्टिनिक, गॉडेलोप और सेंट डोमिंगो जैसे उपनिवेश तंबाकू, नील, चीनी एवं कॉफ़ी जैसी वस्तुओं के महत्वपूर्ण उत्पादक थे। यूरोप के लोगों की काम करने की अनिच्छा तथा इन देशों के दूर स्थित होने के कारण यहाँ पर स्थित बागानों में श्रमिकों की कमी होती थी। इस कमी को यूरोप, अफ्रीका एवं अमेरिका के बीच होने वाले त्रिकोणीय दास व्यापार द्वारा पूरा किया गया। आइए पहले हम त्रिकोणीय दास व्यापार को समझने की कोशिश करते हैं। दास व्यापार सत्रहवीं शताब्दी से शुरू हुआ। दास व्यापार को समझने के लिए आप देखिए, स्क्रीन पर आपको एक त्रिभुज दिखाई दे रहा है। इस त्रिभुज में सबसे शीर्ष पर यूरोप लिखा हुआ है तथा उसके नीचे वाले कोने पर अफ्रीका और दूसरी तरफ अमेरिका लिखा हुआ है। फ्रांसीसी सौदागर बोद्रे या नानते बंदरगाह से अफ्रीका के तट पर जहाज ले जाते थे और यहाँ पर ये सौदागर स्थानीय सरदारों से अफ्रीका से दासों को खरीदते थे। इन दासों को खरीदने के बाद उनके हाथों को दागा जाता था एवं हथकड़ियाँ पहनाकर अटलांटिक महासागर के पार कैरिबियाई देशों तक तीन माह की लंबी समुद्री यात्रा के लिए जहाज़ों में ठूस-ठूस कर भर दिया जाता था और फिर यहाँ से उन्हें बागान मालिकों को बेच दिया जाता था। ये बागान मालिक इन दासों से श्रम कराकर यूरोपीय बाजारों में चीनी, कॉफ़ी एवं नील की बढ़ती मांग को पूरा करते थे। धीरे धीरे बोदरे और नानते जैसे बंदरगाह दास व्यापार के कारण समृद्ध नगर बनते चले गए। 18वीं सदी में फ्रांस में दास प्रथा की निंदा नहीं हुई, लेकिन जब क्रांति के दौरान नेशनल असेंबली सत्ता में आई, तब नेशनल असेंबली में लंबी बहस हुई कि व्यक्ति के मूलभूत अधिकार उपनिवेशों में रहने वाली प्रजा सहित समस्त फ्रांसीसी प्रजा को प्रदान किए जाने चाहिए या नहीं। परंतु दास व्यापार पर निर्भर व्यापारियों के विरोध के भय से नेशनल असेंबली में इस संबंध में कोई कानून पारित नहीं किया गया। लेकिन अंततः सन सत्रह सौ चौरानवे के कन्वेंशन में फ्रांसीसी उपनिवेशों में भी सभी दासों की मुक्ति का कानून पारित कर दिया गया। यह कानून लंबी अवधि तक बना नहीं रह सका, क्योंकि 10 वर्ष के बाद नेपोलियन के सत्ता में आने पर नेपोलियन ने दास प्रथा पुनः प्रारंभ कर दी। बागान मालिकों को अपने आर्थिक हित साधने के लिए अफ्रीकी निग्रो लोगों को गुलाम बनाने की स्वतंत्रता मिल गई। फ्रांसीसी उपनिवेशों से अंतिम रूप से दास प्रथा का उन्मूलन 1848 में किया गया। फ्रांसीसी क्रांति के तारतम्य में अब हम अगली कड़ी के रूप में फ्रांसीसी नागरिकों के सामान्य जीवन पर एक नज़र डालते हैं। यहाँ पर हम यह समझने का प्रयास करेंगे कि सन सत्रह के बाद के वर्षों में फ्रांस के पुरुषों, महिलाओं एवं बच्चों के जीवन में कौन-कौन से परिवर्तन आए और फ्रांस की क्रांतिकारी सरकारों ने स्वतंत्रता एवं समानता के आदर्शों को कानून बनाकर सामान्य के जीवन में उसे उतारने का क्या प्रयास किया। जैसा कि हमने देखा था कि बास्तिल के विध्वंस के बाद फ्रांस में राजतंत्र की समाप्ति हो गई और गणतंत्र की स्थापना हुई। गणतंत्रवादी सरकार ने एक महत्वपूर्ण कानून पारित किया, वह था सेंसरशिप की समाप्ति। प्राचीन राजतंत्र के अंतर्गत समस्त लिखित सामग्री और सांस्कृतिक गतिविधियों जिसमें किताब, अखबार, नाटक आदि को राजा के सेंसर अधिकारियों द्वारा पास किए जाने के बाद ही प्रकाशित या मंचित किया जा सकता था। परंतु अब अधिकारों के घोषणा पत्र ने भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को मानव का नैसर्गिक अधिकार घोषित कर दिया, जिसके परिणाम स्वरूप फ्रांस के शहरों में अखबारों, पर्चों, पुस्तकों एवं छपी हुई तस्वीरों की बाढ़ आ गई। इन शहरों से यह सामग्री तेजी से ग्रामीण क्षेत्रों तक पहुँचने लगी। इन सब सामग्रियों में फ्रांस में घटित हो रही घटनाओं एवं परिवर्तनों का लेखा जोखा एवं ब्यौरा होता था और उस पर टिप्पणी होती थी। प्रेस की स्वतंत्रता का मतलब यह था कि किसी भी घटना पर परस्पर विरोधी विचार भी व्यक्त किए जा सकते थे। प्रिंट माध्यम का उपयोग करके एक पक्ष ने दूसरे पक्ष को अपने दृष्टिकोण से सहमत कराने का प्रयत्न किया। नाटक, संगीत और उत्सवी जुलूसों में असंख्य लोग जाने लगे। स्वतंत्रता और न्याय के बारे में राजनीतिज्ञों तथा दार्शनिकों के लेखन को समझने और उससे जुड़ने का यह तरीका लोकप्रिय था, क्योंकि किताबों को पढ़ना तो कुछ शिक्षित लोगों के लिए ही संभव था, लेकिन इन नाटकों के माध्यम से फ्रांस की अशिक्षित जनता तक भी अपने विचारों का प्रसार किया जा सकता था। इस तरह हम क्रांति की समस्त घटनाओं को देखकर कह सकते हैं कि इसने न केवल लंबी अवधि से चली आ रही परंपराओं तथा गहरे जड़ जमाए हुए संस्थाओं को नष्ट कर डाला, वरन इसने नए विचारों की भी घोषणा की, जिन्होंने फ्रांस के अंदर और बाहर की बाद वाली पीढ़ियों को बहुत अधिक प्रभावित किया।
फ्रांसीसी क्रांति के सारांश में हम संपूर्ण क्रांति पर एक नज़र डालते हुए देखते हैं कि सत्रह में एस्टेट्स जनरल का अधिवेशन बुलाए जाने तथा राष्ट्रीय सभा अर्थात नेशनल असेंबली की घोषणा क्रांति की शुरुआत का संकेत थी। इस काल में पेरिस की भीड़ ने क्रांति को नेतृत्व प्रदान किया। सत्रह सौ इक्यानवे में संविधान की घोषणा के बाद राष्ट्रीय सभा ने स्वयं को विघटित कर दिया और नवीन संविधान के अंतर्गत निर्वाचित व्यवस्थापिका ने उसकी जगह ले ली, जिसने सत्रह सौ इक्यानवे से सत्रह सौ बानवे तक कार्य किया। सत्रह सौ बानवे में राजवंश का तख्ता पलटकर फ्रांस में गणतंत्र की स्थापना हुई। इसी के साथ फ्रांस विदेशी युद्ध में फंस गया, जिसके बाद क्रांति ने नया मोड़ ले लिया। अब व्यवस्थापिका का स्थान नवनिर्वाचित राष्ट्रीय सम्मेलन, जो कि सत्रह सौ बानवे से सत्रह सौ पंचानवे तक रहा, के दौरान फ्रांस में आतंक के राज्य की स्थापना हुई। इस दौरान राजकीय शक्ति कुछ ऐसे उग्रवादी क्रांतिकारियों के हाथ में रही, जिन्होंने असाधारण अधिकारों का प्रयोग करते हुए क्रांति की रक्षा। इन लोगों ने क्रांति को बाह्य एवं आंतरिक खतरों से मुक्ति दिलाकर सर्वसाधारण के हित में कार्य किया, परंतु लोग आतंक की ज्यादतियों से घबरा गए और आगे चलकर संचालक मंडल की स्थापना हुई। इसमें कार्यकारिणी की शक्तियां पांच संचालकों को तथा विधायी की शक्तियां एक दो सदन वाली संसद को प्रदान कर दी गई। यह वह शासन व्यवस्था थी जिसको नेपोलियन बोनापार्ट ने 1799 में उलट कर रख दिया। 1804 में नेपोलियन ने स्वयं को फ्रांस का सम्राट घोषित कर दिया। उसने पड़ोस के यूरोपीय देशों की विजय यात्रा प्रारंभ की। उसने पुराने राजवंशों को हटाकर नए साम्राज्य बनाए और उनकी बागडोर अपने संबंधियों के हाथों में दे दी। नेपोलियन खुद को यूरोप के आधुनिकीकरण का अग्रदूत मानता था। उसने निजी संपत्ति की सुरक्षा के कानून बनाए और दशमलव पद्धति पर आधारित नाप तोल की एक समान प्रणाली चलाई। आरंभ में लोगों को नेपोलियन मुक्तिदाता लगता था और उससे जनता को स्वतंत्रता दिलाने की उम्मीद की जाती थी, लेकिन शीघ्र ही लोग उसकी सेना को हमलावर मानने लगे और अंततः 1815 में वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन की हार हुई। यूरोप के बाकी हिस्सों में मुक्ति और आधुनिक कानूनों को फैलाने वाले नेपोलियन के क्रांतिकारी उपायों का असर उसकी मृत्यु के काफी समय बाद सामने आया। स्वतंत्रता और जनवादी अधिकारों के विचार फ्रांसीसी क्रांति की सबसे महत्वपूर्ण विरासत थे।
ये विचार 19वीं सदी में फ्रांस से निकलकर बाकी यूरोप में फैले और इनके कारण वहाँ सामंती व्यवस्था का नाश हुआ। औपनिवेशिक समाजों ने संप्रभु राष्ट्र राज्य की स्थापना के अपने आंदोलनों में दासता से मुक्ति के विचार को नई परिभाषा दी। भारत में टीपू सुल्तान और राजा राम मोहन राय क्रांतिकारी फ्रांस में उपजे विचारों से प्रेरणा लेने वाले दो ठोस उदाहरण थे, जिसमें टीपू सुल्तान ने फ्रांसीसी क्रांति से प्रभावित होकर अपने राज्य में स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था और इसी तरह राजा राम मोहन राय उस समय यूरोप में फैल रहे नए विचारों से प्रभावित होने वालों में से एक थे। इस तरह निष्कर्ष के रूप में कहा जा सकता है कि फ्रांस की सत्रह की क्रांति विश्व इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना थी। इस क्रांति का आधुनिक प्रजातंत्र की स्थापना में इतना योगदान था कि इसने सिद्धांतों को निर्धारित किया। क्रांति जनित स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व के विचार इतने लोकप्रिय हो गए कि वे शीघ्र ही संपूर्ण विश्व में प्रवाहित होते दिखाई दिए।